यह कहानी एक छोटे से गाँव के एक बच्चे राहुल की है। राहुल बहुत होशियार और जिज्ञासु बच्चा था। उसके माता-पिता उसे बहुत प्यार करते थे और उसकी हर ज़रूरत का ख्याल रखते थे। एक दिन राहुल के पापा ने उसे एक नया मोबाइल फ़ोन गिफ्ट किया। राहुल बहुत खुश हुआ और पूरे दिन मोबाइल में गेम खेलने लगा। शुरुआत में सब कुछ ठीक था, लेकिन धीरे-धीरे राहुल का मोबाइल में इतना समय बीतने लगा कि उसने बाहर खेलना, दोस्तों के साथ वक्त बिताना और यहाँ तक कि पढ़ाई करना भी छोड़ दिया। उसके माता-पिता ने कई बार उसे समझाया कि बेटा, मोबाइल का कम उपयोग करो, लेकिन राहुल उसकी बात नहीं सुनता था। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि राहुल स्कूल की परीक्षा में फेल हो गया। उसने कोई तैयारी नहीं की थी, क्योंकि वह पूरा समय मोबाइल में ही लगा रहता था। उसके माता-पिता बहुत निराश हुए। उन्होंने राहुल को समझाया कि मोबाइल का ज़्यादा उपयोग उसकी सेहत और भविष्य दोनों के लिए ख़तरनाक हो सकता है। राहुल को तब समझ में आया कि मोबाइल की वजह से उसने कितनी चीज़ें खो दी। उसने वादा किया कि वह अब मोबाइल का सही और सीमित उपयोग करेगा और पढ़ाई पर ध्यान देगा। धीरे-धीरे राहुल ने अपनी पुरानी आदतें वापस पा लीं और वह फिर से दोस्तों के साथ खेलना शुरू कर दिया। पढ़ाई में भी मन लगने लगा और उसकी सेहत भी बेहतर होने लगी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि मोबाइल का उपयोग ध्यानपूर्वक और सीमित रूप से करना चाहिए, खासकर बच्चों को, ताकि उनकी सेहत और पढ़ाई और सामाजिक जीवन पर बुरा असर ना पड़े।